प्रणाम गुरुजी।
राधे राधे।
गुरुजी आपने कहा था कि तीनों देवों में किसी को छोटा बड़ा कहना अपराध है।
को बिल्कुल बिल्कुल, को बड़ छोट कहत अपराधु।
भृगु जी ने विष्णु जी को श्रेष्ठ बता दिया था।
हाँ,
तो उन्होंने
उन्होंने श्रेष्ठ ठीक बताया। भाई बात हम किसके लिए कर रहे हैं? बात हम इसलिए कर रहे हैं, वो भृगु जी थे, वो भृगु जी थे कि भगवान की छाती पर लात जमा दी, हम तो भृगु जी नहीं हैं।
नहीं, फिर उन्होंने विष्णु भगवान को घोषित कर दिया था कि विष्णु श्रेष्ठ है तीनों में।
भगवान नारायण ही श्रेष्ठ हैं सब में।
हम्म।
क्यों श्रेष्ठ हैं? इसका कारण भी तो है भागवत जी में। भगवान नारायण की नाभि से कमल हुआ, कमल से ब्रह्मा जी, ब्रह्मा जी से शिव जी का प्राकट्य हुआ। तो जब शिव जी का प्राकट्य ब्रह्मा जी से और ब्रह्मा जी का प्राकट्य भगवान नारायण से, तो यहाँ इसी सिद्धांत से लग रहा कि बड़ा कौन है? भगवान नारायण से सृष्टि ब्रह्मा जी की हुई ना, तो भगवान नारायण बड़े हैं। का हरि को घट गयो जो भृगुमारी लात, क्षमा बड़न को चाहिए छोटन को उत्पात।
लात
तो भगवान नारायण को लात मारा तो आज भी भृगु जी के चरण चिन्ह भगवान की छाती पर आज भी है, है ना। जामवंत जी ने भगवान श्री कृष्ण को कैसे पहचाना था? जब जामवंत जी से 28 दिन तक युद्ध चला भगवान कृष्ण का, तो जामवंत जी ने भगवान को कैसे पहचाना?
चरण चिन्ह से
उसी लात से तो पहचाना कि इनके तो चरणों छाती पर चिन्ह, चरण चिन्ह है, पहचान गए कि आप तो भगवान हैं।
चरण चिन्ह से।
तो भगवान ही सबसे श्रेष्ठ हैं, उनसे श्रेष्ठ कोई नहीं हो सकता, ठीक है। इसलिए भृगु जी ने यह सिद्ध कर दिया कि भगवान नारायण बड़े हैं। अब हम जो कहते हैं कि छोटे बड़े का भेद ना रखो, यदि हम ये बातें ना कहें कि छोटे बड़े का भेद ना रखो तो आज ही आपस में विवाद होने लग जाएगा। लोग कहेंगे शंकर जी बड़े हैं, लोग कहेंगे नारायण बड़े हैं, लोग कहेंगे राम जी बड़े हैं, लोग कहेंगे कृष्ण जी बड़े हैं, लोग कहेंगे भैरवनाथ जी बड़े हैं, लोग कहेंगे ये, इसलिए विवाद ना हो। इसलिए तुलसीदास जी ने कह दिया को बड़ छोट कहत अपराधु, इस चक्कर में ना पड़ो कि कौन छोटा है कौन बड़ा है। भाई नदी में लाखों नाव होती हैं, किसी एक नाव में बैठ जाओ भैया पार लग जाओगे। अब झगड़ा करते रहो कि नहीं नहीं ये नाव अच्छी है ये नाव बुरी है, चलो आपने सिद्ध भी कर दिया कि ये नाव बहुत अच्छी है और आपने सिद्ध भी कर दिया कि ये नाव बहुत बुरी है, तो भी इस सिद्धि से क्या प्राप्त कर लोगे? चलो मैंने सिद्ध कर दिया कि भगवान शंकर जी बड़े हैं और भगवान नारायण छोटे हैं, तो मैंने यदि सिद्ध भी कर दिया कि नारायण छोटे हैं और शंकर जी बड़े हैं, या शंकर जी छोटे हैं नारायण बड़े हैं, या राम छोटे हैं या कृष्ण बड़े हैं, यदि मैंने सिद्ध भी कर दिया तो इस सिद्धि से क्या लाभ है?
हाँ जी महाराज जी। हाँ जी।
क्या लाभ है? क्यों? इसलिए को बड़ छोट कहत अपराधु, ना छोटा कहने की जरूरत है किसी को, ना बड़ा कहने की जरूरत है, सबको भगवान मानकर प्रणाम करने की जरूरत है। सिया राम मैं सब जग जाने।